अजमेर के पिसांगन उपखंड क्षेत्र के बुधवाड़ा में एक ऐसी घटना घटित हुई जिससे पूरे गांव में अफरा तफरी मच गई। तस्वीरों में दिख रहे लोग क्यों घायल हुए, ये जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। दरअसल हुआ यूं कि गांव के लोग मृतक व्यक्ति को अंतिम संस्कार के लिए ले जा रहे थे। इसी दौरान मधुमक्खियों के झुंड ने लोगों पर हमला कर दिया। मधुमक्खियों का हमला इतना जबरदस्त था कि लोगों को कुछ समझ नहीं आया कि क्या हुआ है, लेकिन मधुमक्खियों का टारगेट बिल्कुल सीधा था। लोग इधर-उधर भागकर अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो मधुमक्खियों के हमले से बच नहीं पाए। इस हमले में करीब सौ से ज्यादा लोग इसकी चपेट में आ गए। कुछ लोगों को अचेत अवस्था में बुधवाड़ा पी एच सी और निजी क्लिनिक पर उपचार के लिए पहुंचाया गया, तो वहीं गंभीर घायलों को एक सौ
ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे तो सिर्फ आपकी ही सेहत ही नहीं बल्कि आपके पैसों की सेहत भी अच्छी रहेगी। ऑर्गेनिक फार्मिंग सीखनी है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करो।
आठ एम्बुलेंस और निजी संसाधनों से सी एच सी पिसांगन उपचार के लिए लाया गया, जहां पर चिकित्सक लक्ष्मीकांत गौड़, देवराज राव समेत चिकित्सा कर्मियों की टीम उपचार में जुटी है। चिकित्सालय के वार्ड में पीड़ितों और परिजनों की भीड़ लग गई, तो वहीं एक बेड पर दो दो पीड़ितों को एक साथ लिटाकर उपचार किया गया। आपको बता दें कि बुधवाड़ा पी एच सी में तीस से ज्यादा, पिसांगन सी एच सी में चालीस से ज्यादा पीड़ितों समेत तीस से अधिक पीड़ितों को निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। जानकारी के मुताबिक बुधवाड़ा निवासी बाबूलाल पुत्र शंकरलाल साहू की मृत्यु हो गई थी। बाबूलाल के अंतिम संस्कार में लोग और रिश्तेदार गए थे, जो मधुमक्खियों के हमले के शिकार हो गए। मधुमक्खियों के हमले की ये घटना पूरे क्षेत्र में चर्चा का विषय बन गई है। Ashok Singh Bhati, Zee Media, Ajmer.
Organic farming करेंगे तो सिर्फ आपकी ही सेहत ही नहीं बल्कि आपके पैसों की सेहत भी अच्छी रहेगी। ऑर्गेनिक फार्मिंग सीखनी है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करो।